पुलिस भलकी भी तैनाती की गई हैं अंदर ICO में बताया जारा है मुक्तार अंसारी ने लगाया था और अब बड़ी खबर यह है कि बीती रात तब्यत जादा बिगड गई और उसके बाद जो मेडिकल की टीम है उसे पहले जेर में बुलाया गया और उसके बाद अस्पताल में भरती करवाया गया है बताया जा रहाँ आई सिउ में भरती है मुक्तार अंसारी और शरी जाता चांकार के साथ मनीश व्यादव हमारे सायूर की हमारे साथ जोच चुके मनीश अभी फिलाल क्या अब गेजस है डॉक्टर की तरफ से क्या कहा जा रहा है मुक्तार अंसारी की तवियत को लेकर देखे दीवका अभी जो मेडिकल बुलेटन है वो जारी नहीं हुआ है डॉक्टर अभी जांच कर रहे है आई से मैं एडमिट कराया गया है डॉक्टर का पूरा पैनल मौझूद है जब मुक्तार को जेल से बांदा मेडिकल कॉलेज शिफ्ट किया गया था उस वक्ट जो दो बजे जो उसे दिक्कत हुई सांस लेने में तकलीफ कुछ उसे हो रही थी जिसके बाद वहां जेल में जो डॉक्टर थे उन्होंने उसे पहले इन्वेस्टिगेट किया और उसके बाद रिक्मन किया कि मैंडिकल कॉलेज भरती कराया जाए अब डॉक्टर की टीम ज कराया गया है डॉक्टर का पूरा पैनल अभी उसकी जांच कर रहा है पूरी चीज की निगरानी की जा रही है चुकि ग्रह विवाग भी इस मामले में अपडेट लगातार ले रहा है अफजल अंसारी और मुक्तार की जो बाकी परिजन है वो भी दुपेर बाद बादा पह आपने जानकारी बीदी पिछले दिनों ही उन्होंने यह आरोप लगाया था कि उन्हें धीमा जहर दिया रहा है उनकी जान देनी की कोशिश की जा रही है जेल प्रिश्रासन की तरब से ठीक है मरेश बहुत बहुत शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए तो मुक्तारन